नमस्कार, मैं हूं अंशिता। मोदी सरकार की तरफ से लाए गए नए कानून के बाद ड्राइवर हिट एंड रन के जंजाल में बुरे फंस गए हैं। रुके तो मरे, भागे तो भी मरे। इसलिए इस नए कानून का जबरदस्त विरोध शुरू हो गया है। ड्राइवर इसे काला कानून बताकर अपना विरोध जता रहे हैं और सरकार से इसे तुरंत वापस लेने की मांग पर अड़ गए हैं। देश के अलग-अलग हिस्सों से ऐसी खबरें आ रही हैं कि कानून आने के बाद से ड्राइवरों ने काम ठप कर दिया है। तमाम वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहे हैं।
कहाँ जा रहे हो उस्ताद?
बहुत कर ली ड्राइवरी, अब नहीं कर पाएंगे ड्राइवरी।
क्यों?
ना तो हमारे पास दस लाख रुपए है, ना दस साल तक जेल में जाने की वो है हमारे पास। बीवी बच्चों का क्या होगा? और मैं कहना चाहता हूँ मोदी जी, हमने आपको बहुत पसंद करते थे, बहुत लाइक करते थे, और हर एक ड्राइवर बीस वोटों की तो हैसियत रखता है, इतना बड़ा परिवार तो ड्राइवर का रहता है।
बात तो सही है। हाँ।
लेकिन हम आपको अब लोकसभा चुनाव में इस चीज का जवाब देंगे। अरे कहीं भी तगारी फेंक के काम कर लेंगे, लेकिन जेल थोड़ी जाएगा ड्राइवर।
ड्राइवर इतना गुस्से में क्यों है? क्यों अपना लाइसेंस फाड़ने की, फेंकने की बात कर रहे हैं? इसके लिए उस नए कानून को जानना जरूरी है जो 20 दिसंबर को संसद में पास हुआ। नए कानून के तहत अगर कोई शख्स रोड पर एक्सीडेंट करके भाग जाता है और घायल को सड़क पर ही छोड़ देता है तो उसे 10 साल की सजा होगी। वहीं अगर एक्सीडेंट करने वाला शख्स घायल व्यक्ति को हॉस्पिटल पहुंचाता है तो उसकी सजा कम कर दी जाएगी। इस कानून की जानकारी गृह मंत्री अमित शाह ने लोकसभा में दी थी, लेकिन सरकार का ये कानून ड्राइवरों को पसंद नहीं आया और वो इसके विरोध में सड़कों पर उतर आए हैं।
मैं स्पष्टीकरण करता, करना चाहता हूं कि गैर इरादतन हत्या जो थी, अकस्मात जिसको कहते हैं, इसमें हमने दो हिस्से किए। अकस्मात तो किसी भी व्यक्ति से किसी भी स्थिति में हो सकता है। एक गाड़ी चलाता रहे एक व्यक्ति और रास्ते में कोई भी बेध्यान हुआ या कोई रश कर कर आ गया और अकस्मात हो गया। अकस्मात करने के बाद वो व्यक्ति स्वयं उसको पुलिस स्टेशन या तो हॉस्पिटल ले जाता है, तो इसके लिए कम सजा का प्रावधान किया है। और हिट एंड रन केस, मरता हुआ छोड़कर कोई भाग जाता है तो इसके लिए हमने 10 साल की सजा का प्रावधान किया।
ड्राइवरों का कहना है कि सरकार इस कानून को वापस ले क्योंकि इसमें ड्राइवरों के हित का ध्यान नहीं रखा गया है। सिर्फ ड्राइवर ही नहीं बल्कि आम जनता सरकार से सवाल कर रही है कि एक्सीडेंट होने के बाद भीड़ जो ड्राइवरों का हाल करती है, कई बार उनकी जान तक चली जाती है, उसको लेकर सरकार ने कोई नियम क्यों नहीं बनाया है। लोगों का कहना है कि ये कानून पूरी तरह एक तरफा है, इसमें ड्राइवरों के हितों का कोई ध्यान नहीं रखा गया है। इसलिए ड्राइवर और उनके समर्थन में आए लोगों ने सरकार के इस कानून के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। सोशल मीडिया पर एक्सीडेंट कानून वापस लो नाम का हैशटैग ट्रेंड कर रहा है।
जो ये देश में जो काला कानून पास हुआ है ड्राइवर और कंडक्टरों का, तो ये रेल मलकापुर माल धक्के के ऊपर सब ड्राइवर कंडक्टरों ने सब कर दिए, कोई गाड़ी नहीं भर रहा है। कि ये जल्द से जल्द ये सब ये काला कानून वापस ले जाए तो हम गाड़ी भरेंगे।
ये वीडियो जो आपने देखा मलकपुर माल गोदाम का बताया जा रहा है। यहाँ ड्राइवरों ने विरोध प्रदर्शन शुरू कर दिया है। उनका कहना है कि सरकार कानून वापस नहीं लेगी तो हम काम नहीं करेंगे। इनका कहना है कि अगर हमारे पास 10 लाख रुपए जमीन जायदाद होती ही तो क्या हम ड्राइवर होते? लोग ये भी कह रहे हैं कि अब तो ड्राइवर भी वही बन सकता है जिसके पास पैसा हो। मतलब सरकार धीरे-धीरे गरीबों से उनकी रोजी रोटी भी छीन रही है। अब जरा सोचिए कि अगर देश भर के ट्रक ड्राइवरों, बस ड्राइवरों ने सरकार के इस कानून के खिलाफ हड़ताल कर दी तो, काम बंद कर दिया तो सब कुछ रुक जाएगा, यातायात ठप होगा तो देश कैसे चलेगा, कैसे सामान और माल इधर से उधर जाएगा, कैसे बच्चे स्कूल जाएंगे, बसों से अपने काम पर जाने वाले कैसे अपने काम पर जा पाएंगे। मतलब कि सरकार ने यह कानून लाकर देश को बड़े संकट में डाल दिया है। देश के अलग-अलग हिस्सों से अक्सर ही रोड एक्सीडेंट्स की खबरें आती रहती हैं। ये देखने को मिलता है कि ड्राइवर एक्सीडेंट करके भाग जाते हैं। उसी पर नियंत्रण करने के लिए सरकार ये नया कानून लेकर आई। एक तरह से कानून सही है, लेकिन इसका दूसरा पहलू ये है कि जब भी कोई एक्सीडेंट होता है तो मौजूदा भीड़ ड्राइवर पर टूट पड़ती है, उसको पकड़ती है, उसे खूब पीटती है। कई बार तो इस पिटाई में ड्राइवरों की जान तक चली जाती है। इसी डर से ड्राइवर भागने पर मजबूर होते हैं और वो भाग जाते हैं। इसलिए लोगों को उम्मीद थी कि सरकार जब ये नया कानून लेकर आएगी तो इस नए कानून में ड्राइवरों को भी कुछ हक तो देगी, जिससे वो डर कर भागने के बजाय घायल को अस्पताल पहुंचाने की हिम्मत दिखाएगा। लेकिन नए कानून में भी ऐसा कुछ नहीं हुआ, बल्कि ये कहा गया कि अगर ड्राइवर रुककर अस्पताल पहुंचाएगा तो सजा कम हो सकती है और 5 लाख का जुर्माना। मतलब ड्राइवरों को हर तरह से सिर्फ नुकसान ही है, इसलिए लोग गुस्से में हैं। इनका कहना है कि ये सरकार द्वारा अनुचित तरीके से भारत के 22 करोड़ चालकों के गले में फांसी का फंदा पहनाने के समान है। बता दें कि पहले आईपीसी की धारा 104 के तहत सड़क दुर्घटना के दौरान लापरवाही से जान जाना या फिर जल्दबाजी या लापरवाही से जान जाने के अपराध में पहले 2 साल की कैद या जुर्माना या फिर दोनों का प्रावधान था, लेकिन अब इसे 10 साल की सजा में बदल दिया गया है और 10 लाख के जुर्माने की भी बात की गई है। तभी तो लोग कह रहे हैं कि अब ड्राइवरी करने लायक तो सरकार ने छोड़ा नहीं, तो इस लाइसेंस का क्या ही करेंगे। लेकिन ड्राइवरों का ये गुस्सा धीरे-धीरे आंदोलन का रूप ले रहा है और अगर ऐसा हुआ तो देश पर भारी संकट आ सकता है। इसलिए सरकार से ड्राइवरों की ये नाराजगी गंभीर चिंता का विषय है। देखना होगा कि सरकार इस मामले को जल्दी सुलझाती है या फिर ये आंदोलन किसान आंदोलन से भी बड़ा रूप लेगा। तो इस वीडियो में इतना ही। आपसे अनुरोध है यूट्यूब पर हमारे चैनल Article19 India को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पर लाइक कीजिए, कमेंट करके बताइए आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। आने वाले दिनों में हम और किन मुद्दों पर वीडियो बनाएं ये भी जरूर बताइएगा। ट्विटर हैंडल है Article19_India, इसे भी फॉलो कर लीजिए। नमस्कार।
कहाँ जा रहे हैं उस्ताद?
बहुत कर ली ड्राइवरी, अब नहीं कर पाएंगे ड्राइवरी।
क्यों?
ना तो हमारे पास दस लाख रुपए है, ना दस साल तक जेल में जाने की वो है हमारे पास। बीवी बच्चों का क्या होगा? और मैं कहना चाहता हूँ मोदी जी, हमने आपको बहुत पसंद करते थे, बहुत लाइक करते थे और हर एक ड्राइवर बीस वोटों की तो हैसियत रखता है, इतना बड़ा परिवार तो ड्राइवर का रहता है।
बात तो सही है। हाँ।
लेकिन हम आपको अब लोकसभा चुनाव में इस चीज का जवाब देंगे। अरे कहीं भी तगारी फेंक के काम कर लेंगे, लेकिन जेल थोड़ी जाएगा ड्राइवर।
भाई जो ये देश में जो काला कानून पास हुआ है ड्राइवर और कंडक्टरों का, तो ये रेल मलकापुर माल धक्के के ऊपर सब ड्राइवर कंडक्टरों ने सब कर दिए, कोई गाड़ी नहीं भर रहा है कि ये जल्द से जल्द ये सब ये काला कानून वापस ले जाए तो हम गाड़ी भरेंगे, नहीं तो कोई ड्राइवर के पास में दस लाख रुपए और दस साल की सजा भुगतने के लिए टाइम नहीं है। ये मलकापुर माल धक्के के ऊपर पूरा काम बंद हो चुका है। ये लाइव में देख लो आप, ये सब ड्राइवर कंडक्टर सब बैठे हुए हैं। हाँ, <clears throat> ड्राइवर यूनियन, ये देख लो सब। हाँ, ये मलकापुर माल गोदाम और मलकापुर माल धक्का यूनियन।